कहानी का पूरा आनंद लेने के लिए कहानी के पहले और दूसरे भाग को सुनना बिल्कुल मत भूलिएगा। उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स, एंड स्क्रीन और कार्ड तीनों जगह पर दे दूँगी और साथ में comment बॉक्स में पिन भी कर दूँगी, तो आप वहाँ से भी जाकर सुन सकते हैं। इधर खनक अपने धंधे के बंद हो जाने की वजह से एकदम पागल हुई थी। उसने एक आदमी को फ़ोन किया, कहाँ है कुत्ते, तुझे कुछ कहा था ना? राज ने कहा, जी पार्क के पास हूँ, पंकज यहीं है किसी लड़की के साथ, बस मौके की तलाश में हूँ। खनक ने कहा, अबे कमीने, वो दरोगा है, संभाल कर, नहीं खुद भी मरेगा और मुझे भी मरवाएगा। और सुन, तो आज किसी भी तरह पंकज का काम खत्म हो जाना चाहिए, नहीं तो अपना अंजाम सोच लेना। जी मैडम, आप निश्चिंत रहो, आज आपका काम हो जाएगा। काम खत्म कर मैं आपको कॉल करता हूँ। खनक ने कहा, सावधानी से, वो दरोगा उसकी गर्लफ्रेंड है, सतर्क रहना। जी। खनक ने फ़ोन काट दिया। माथे से मोबाइल लगाकर अत्यंत गंभीर मुद्रा में कुछ सोचने लगी। इधर जब जायसा ने अपनी टीम को आगे की पूछताछ के लिए बुला लिया तो राज वहां से जाने में ही अपनी भलाई समझा। इधर जायसा के पास से ऑटो में बैठकर निकलने के बाद पंकज अपने ऑफिस पहुंच गया। ऑफिस पहुंचते ही एक लड़का पंकज के पास आया और एक पार्सल दिया और हस्ताक्षर करवाने के बाद चला गया। पंकज ने देखा उस पर जायसा का नाम लिखा हुआ था। उसने जायसा को फ़ोन लगाया, ये क्या है जायसा? तेरे लिए है, बता तो, तू खुद खोल कर देख लेना। पंकज पैकेट खोलने लगा। पैकेट में लैपटॉप था, काफ़ी कीमती। लैपटॉप? हाँ तुम्हारे लिए, सेवन्थ जनरेशन का है, बिल्कुल लेटेस्ट मॉडल, उससे भी अच्छा। अरे मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है, तू अपने पास रख, मेरे काम का नहीं है ये। नौटंकी मत कर, गिफ्ट दे रही हूँ, पैसे नहीं लूँगी तुझसे। ये मेरी औकात से बाहर की चीज़ है, मैं सॉफ्टवेयर इंजीनियर नहीं हूँ। जलील कर रहा है ना मुझे? बिल्कुल नहीं, ये बहुत कीमती लगता है। अब एक शब्द भी बोला ना तो मुंह तोड़ दूंगी तेरा। पंकज धीरे से मुस्कुराते हुए बोला, अपनी औकात के हिसाब से पच्चीस तीस हज़ार का लैपटॉप है मेरे पास। जायसा बिल्कुल झुझला गई। अगर तू पास होता ना तो मैं तेरी जान ले लेती। शादी करेगा मुझसे? नहीं। क्यों? किसी से वादा कर चुका हूँ। जैसा सोच ले, करोड़पति बन जाएगा। वादा किया है तो निभाना पड़ेगा। अगर वो खुद मना कर दे तो? जैसा का पति बन जाएगा। सच में वो मना कर देगी? तू तैयार है तो समझ, हाँ वो खुद तुझे मना कर देगी, अगर उसका कैरेक्टर सही हुआ तो। कैसे? तू देखता जा मैं क्या करती हूँ। इतना कहकर जायसा ने फ़ोन काट दिया। जायसा ने एक न्यूज़ रिपोर्टर को फ़ोन किया, कुछ इंस्ट्रक्शन दिए और बोली, मैं मोबाइल से फ़ोटो भेज रही हूँ, कल के न्यूज़पेपर में छप जानी चाहिए। रिपोर्टर आश्चर्य से, ये क्या कह रही हैं मैडम, आप बदनाम हो जाएंगी, ये सही नहीं है। वो मेरी प्रॉब्लम है, आपको जो कहा है उतना कर दीजिए। अगर फ्रंट पेज पर जगह नहीं है तो मैं उस पेज के लिए पेमेंट कर दूँगी, उसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। न्यूज़ ही इतनी दमदार है कि जगह तो मिल ही जाएगी, मगर एक बार और सोच लीजिए।
सोच लिया, आप न्यूज़ छाप दो। ठीक है, जब आप कह रही हैं तो कल फ्रंट पेज पर यह न्यूज़ होगी। जैसा ने कहा, जी धन्यवाद। जैसा ने फ़ोन काट दिया। मंगरू को पुलिस वाले थाने लेकर चले गए। इधर खनक के एक आदमी ने खनक को फ़ोन करके बताया कि जैसा ने कैसे चाय वाले और मंगरू को टॉर्चर करके उनसे सच उगलवा लिया तो खनक सुनकर काँप उठी। खनक ने तेज़ी से राज को फ़ोन लगाया। आप निश्चिंत रहो मैडम, पंकज कल का सूरज नहीं देख पाएगा, राज ने कहा। रात को उसके बंगले पर ही उसे मार देंगे। खनक बोली, खबरदार उसे हाथ भी मत लगाना, उसकी गर्लफ्रेंड हैवान है, साइको है, एकदम पूरी तरह पागल लड़की है वो। उस, उससे दूर ही रहना, इसी में हम सबकी भलाई है। मैं कोई दूसरा रास्ता ढूंढती हूँ, वो शेरनी हमें चबा जाएगी। पंकज के करीब भी मत जाना, मैं ये शहर छोड़ने की सोच रही हूँ। इस्तीफ़ा देकर मैं यहाँ से निकल जाऊँगी बस दो तीन दिन में। अब ये शहर सेफ नहीं है हमारे लिए, तू भी पैकिंग कर ले। किसी की आहट पाकर खनक ने फ़ोन काट दिया। पंकज मुस्कुराते हुए केबिन में दाखिल हुआ। खनक आपके लिए चाय लाया हूँ, आइए पीते हैं। खनक ने कहा, न न नहीं, चाय नहीं मम्मा, मेरा मूड नहीं है, फिर फिर कभी, अभी नहीं। क्या हुआ आपको, आप इतना घबरा क्यों रही हैं? नहीं कुछ भी तो नहीं, मैंने अभी अभी लंच किया है, बस इसलिए मूड नहीं है। कोई बात नहीं, बाद में पीते हैं। पंकज ने अपना लैपटॉप खनक के सामने टेबल पर रख दिया। देखिए ना ये कैसा है। बहुत अच्छा है, तुमने खरीदा है लोन लेकर? नहीं, जैसा ने गिफ्ट दिया है। ओ, तो जैसा ने लोन लेकर तुम्हें लैपटॉप गिफ्ट किया है। पंकज खनक की बात सुनकर हंसने लगा। अरे नहीं, उसके लिए ये बड़ी बात नहीं है, उसके पास बहुत पैसा है, इतना कि वो मुझ जैसे को नौकरी पर रख सकती है। करोड़ों की संपत्ति है, बहुत पैसा है उसके पास। फिर नौकरी क्यों करती है? बस शौक है, उसे अच्छा लगता है। जैसा दबंग भी है। मैं सोच रही थी कि अगर कोई तुम्हें परेशान करता तो वो क्या करती। पंकज हंसते हुए बोला, खून पी जाती उसका। खनक पंकज की बात सुनकर बिल्कुल कांप गई। वाह, सच में तुम्हारी और जैसा की दोस्ती लाजवाब है। जी, और देखना जिस केस में उसने हाथ डाला है ना, उसे पूरा करके ही दम लेगी। कुछ ही दिनों में सभी अपराधी जेल में होंगे। बिल्कुल, वो ज़रूर कामयाब होगी, खनक मुस्कुराते हुए बोली। पंकज जैसा की तारीफ़ खनक के मुँह से सुनकर बहुत खुश हो गया। खनक मन में सोच रही थी, जब तक तुम्हारी जैसा ये केस सुलझाने में लगी होगी तब तक मैं बहुत दूर चली जाऊंगी। पंकज, तुम्हारी गर्लफ्रेंड से दूर रहने में ही मेरी भलाई है, उसके हाथ में मैं नहीं आऊँगी। रात के आठ बज रहे थे। जैसा अपनी जिप्सी में बैठी थी। उसकी ड्यूटी का वक्त पूरा हो गया था। जैसा आज बहुत अपसेट थी। आज का पूरा दिन बहुत भारी था जायसा के लिए। जायसा पूरी तरह थक चुकी थी, वो आराम करना चाहती थी। गाड़ी चलाने की हिम्मत नहीं हो रही थी। जायसा की नज़र एक शराब की दुकान पर पड़ी। जायसा ने शराब की एक बोतल खरीदी, होटल से मटन और पुलाव पैक करवाया और पंकज को फ़ोन लगाया। बाबू तुम कहाँ हो? घर पर हूँ। क्या कर रहे हो? कुछ नहीं, बस खाना बनाने की तैयारी। मैं आ जाऊँ अपने सोना के पास? तुम ठीक तो हो ना?
मैं अपने सोना के पास आ जाऊँ? हाँ, क्यों नहीं। जैसा तुम जब चाहो मेरे पास आ सकती हो, तुम्हें पूछने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। खाना मत बनाना, मैं लेकर आ रही हूँ, हम साथ में डिनर करेंगे। ओके। जैसा ने फ़ोन काट दिया। पंकज समझ गया कि जैसा अंदर से बहुत बेचैन है। पंकज के मोबाइल पर खनक का फ़ोन आने लगा। पंकज क्या कर रहे हो? कुछ नहीं। तो यहाँ आ जाओ, साथ में डिनर करेंगे। नहीं आज नहीं, जैसा आ रही है, आज जैसा के साथ डिनर करूँगा, कल आपके साथ। खनक गुस्से से बोली, जैसा जैसा जैसा, देख रही हूँ जब से जैसा से मिले हो सिर्फ उसी के नाम की माला जप रहे हो। ऐसा लग रहा है जैसे तुम्हारी लाइफ में मेरी कोई वैल्यू ही नहीं रही। एक बात समझ लो पंकज, ये निर्णय तुम्हें आज और अभी लेना होगा। हम दोनों में से तुम्हें किसी एक को चुनना होगा अभी इसी वक्त। मैं तुमसे जानना चाहती हूँ, तुम्हें जैसा चाहिए या मैं? ये कैसी बातें कर रही हैं आप? एक बात बताओ, अगर एक नाव में मैं और जायसा सवार हैं और नाव डूब गई तो तुम पहले किसे बचाओगे, मुझे या जायसा को? जायसा आपको बचा लेगी, वो आपको डूबने नहीं देगी, मुझे नहीं आना पड़ेगा। खुद से ज़्यादा मुझे अपनी जायसा पर भरोसा है। वाह, अपनी जायसा, सच में तुम लूज़र हो, मर्द होकर औरत पर भरोसा करते हो। हाँ मैं ऐसा ही हूँ, अब आपकी नज़र में ये लूज़र की निशानी है तो लूज़र ही सही, मगर मैं जायसा पर पूरा भरोसा करता हूँ। वो मेरी है या नहीं पता नहीं, लेकिन मैं उसका हूँ। भाड़ में जाओ तुम और तुम्हारी जायसा दोनों। खनक ने फ़ोन काट दिया और सोचने लगी, इन दोनों का याराना बहुत पुराना है, ये मेरे लिए जायसा को नहीं छोड़ेगा और जायसा मुझे नहीं छोड़ेगी, इसलिए अपना सारा धंधा शट डाउन कर देती हूँ। खनक ने कई लड़कों को फ़ोन किया और शहर छोड़ने को कहा। सभी अस्पतालों से अपने लड़कों को तत्काल अभी हटने को कहा और बैठकर लैपटॉप से बैंक अकाउंट चेक करने लगी तथा फंड इधर से उधर ट्रांसफ़र करने लगी। उधर जायसा पंकज के घर पहुंच गई और हॉर्न बजाने लगी। जायसा लगातार हॉर्न बजाए जा रही थी। आसपास के लोग परेशान होने लगे। हॉर्न की आवाज़ सुनकर पंकज ने खिड़की के बाहर देखा तो जायसा हॉर्न बजा रही थी। पंकज जल्दी से जायसा के पास गया। जायसा ने शराब पी हुई थी, उसके मुंह से शराब की गंध आ रही थी। पंकज उसे सहारा देते हुए घर के अंदर लेकर आ गया। जायसा ने बताया कि गाड़ी में फूड पैकेट पड़ा है। पंकज दोबारा जाकर गाड़ी से फूड पैकेट लेकर आ गया। जब पंकज अंदर आया तो देखा कि जायसा गैस चूल्हे के पास कुछ कर रही है। वो चूल्हे को जलाने की कोशिश कर रही थी। पंकज दौड़कर जायसा के पास गया और सोफे पर बैठा दिया। बाबू काफ़ी है? हाँ, मुझे काफ़ी पिलाओ ना, आज काफ़ी पीने का मन कर रहा है। ठीक है, अभी बनाता हूँ, मगर तुम ये।
अपने कान पकड़ते हुए जायसा बोली, सॉरी बाबू, मैंने शराब पी ली। क्या करती, मैं आज बहुत दुखी हूँ, इसलिए पी ली। मेरे पास आ जाती, मैं तुम्हारा दुख दूर कर देता। इस दुनिया में एक तुम ही तो हो जो मुझे समझ सकते हो। ये दुनिया कितनी मतलबी है ना। क्यों, क्या हुआ? तुमसे कुछ पूछ सकती हूँ, बुरा तो नहीं मानोगे? नहीं, जो पूछना चाहती हो पूछो। बाबू, कल्पना चावला कौन थी? एस्ट्रोनॉट थी। किरण बेदी आईपीएस ऑफिसर थी। जैसा कौन है? मुस्कुराते हुए पंकज बोला, क्यों पूछ रही हो ये सब? नहीं, पहले मेरे सवालों के जवाब दो। जैसा कौन है? दरोगा। बिल्कुल गलत जवाब, एकदम गलत। हंसते हुए पंकज बोला, अच्छा ये सभी लड़कियां हैं, सब की सब बच्चियां हैं, छोटी छोटी प्यारी प्यारी, बिल्कुल मासूम। पंकज समझ गया कि जैसा आज क्यों अपसेट है। वो कॉफ़ी लेकर जैसा के ठीक बगल में बैठ गया और कॉफ़ी देते हुए बोला, जानती हो जैसा, तुम्हारे पापा बहुत अच्छे इंसान थे। उन्होंने तुम्हें पढ़ाया लिखाया, इस काबिल बनाया कि तुम अपने पैरों पर खड़ी हो सको। तुम्हें अच्छे संस्कार दिए। सभी पिता ऐसे ही होते हैं। हाँ, कुछ चार पाँच परसेंट गलत होते हैं, जिसे दंडित करने के लिए तुम्हारे पिता ने तुम्हें दरोगा बनाया है। बस तुम अपना काम करो, उन अपराधियों को उनके किए की सज़ा दिलवाओ। पंकज ने जैसा की तरफ देखा तो वो सो चुकी थी। पंकज ने उसके हाथ से काफ़ी का मग लेकर टेबल पर रख दिया। जैसा के बालों को उसके चेहरे से हटाते हुए बोला, जैसा मैं अपनी बच्ची के लिए एक आदर्श पिता बनूंगा। जैसा के मासूम चेहरे को देखकर पंकज की आंखें भर गई। पंकज ने जैसा को अपनी बाहों में उठा लिया और ले जाकर बेड पर लिटा दिया। जैसा का लाया खाना खाकर जैसा के बगल में बेड पर आकर सो गया। इधर खनक के मोबाइल पर राज ने फ़ोन किया। खनक ने कॉल रिसीव किया। मैडम, वो पार्टी डिलीवरी मांग रही है। कह दो कि अब डिलीवरी दस दिन के बाद होगी, अभी डिलीवरी नहीं हो सकती। मैडम, जो हम एडवांस ले चुके हैं उसकी डिलीवरी तो करनी होगी ना। मैंने उन्हें समझाने की कोशिश की थी, मगर वो मानने को तैयार ही नहीं है। कह रहे हैं पैसा लिया है तो डिलीवरी करनी ही होगी। कहाँ से करें डिलीवरी? तुम तो सब जानते हो ना, मामला कितना संवेदनशील हो चुका है। सभी अस्पतालों पर पुलिस की पैनी नज़र है। अगर हमने कोई भी हरकत की तो हम फंस सकते हैं। जी, मैं स्थिति से अवगत हूँ, मगर वो नहीं मान रहे हैं। वो तत्काल डिलीवरी के लिए अड़े हुए हैं। कह रहे थे उन्हें जहाँ माल देना है वहाँ से बहुत प्रेशर आ रहा है। डिलीवरी न देने पर अंजाम भुगतने को कह रहे हैं। तत्काल उन्हें कितना माल चाहिए? खनक ने पूछा। बारह। तुम एक काम करो, सभी लड़कों से कांटेक्ट करो। सभी लड़के एक एक का भी इंतज़ाम कर देंगे तो डिलीवरी करने के लिए ज़्यादा माल हो जाएगा। उनसे संपर्क करो और कह देना इस काम के लिए बीस परसेंट एक्स्ट्रा दूंगी, मगर संभल कर, चारों तरफ पुलिस का कड़ा पहरा है। काम एक घंटे में ही पूरा करने को कहना। काम जितना जल्दी पूरा होगा हम उतने सेफ रहेंगे और काम होने के बाद सभी शहर छोड़ देंगे।
ओके मैडम, खनक ने फ़ोन काट दिया और ड्राइवर से बोली, असलम तुम राज के पास जाना और जितना माल दे उसे लेकर डिलीवर कर देना और काम ख़त्म कर सीधे यहाँ आ जाना, मगर संभल कर पुलिस की नज़रों से बच कर, समझ गए ना? नहीं मैडम, अब और नहीं, अब मैं ये काम और नहीं कर सकता, असलम ने कहा। आपके साथ मैं इस पाप में भागी नहीं बन सकता। मैं आज ही पुलिस के पास जाकर अपना जुर्म कबूल कर लेना चाहता हूँ। आपकी कैद से अच्छा है कि मैं जेल में चला जाऊँगा। अब मुझसे ये पाप नहीं होगा। तुम्हारी बीबी का क्या होगा, कभी सोचा है? तुम्हारे बिना वो क्या करेगी, कहाँ जाएगी, इस जालिम दुनिया में कैसे बसर कर पाएगी? वो आज भी बर्तन मांज कर गुजारा करती है, मेरे बाद भी कर लेगी, कम से कम आपसे तो छुटकारा मिल जाएगा उसे, असलम ने कहा। खनक हंसते हुए बोली, बहुत भोले हो असलम, शायद तुम्हें पता नहीं तुम्हारी जीनत भी तुम्हारे साथ जेल जाएगी। आखिर मियाँ बीबी हो तुम दोनों, तुम दोनों ने ही गुड्डू की हत्या की थी ना? असलम ने कहा, आपको कैसे पता? खनक बोली, गेट पर कैमरा लगा है, ये तुम भी जानते हो। मेरे ही घर में तुम किसी की हत्या करते हो और मुझे ही नहीं पता होगा कि तुम क्या गुल खिला रहे हो। बेवकूफ़ इंसान, तुम ये कर पाए क्योंकि मैंने तुम्हें करने दिया। मैं खुद उसे रास्ते से हटाना चाहती थी। पुलिस इसके बारे में सब जान गई थी। उसे तो मरना ही था, मैंने नहीं तो तुमने मार दिया। मेरा काम इतनी आसानी से हो जाएगा मैंने सोचा भी नहीं था। असलम हाथ जोड़कर बोला, कुछ भी हो मैडम, लेकिन अब नहीं। अब जीनत भी जेल चली जाएगी तो मुझे कोई परवाह नहीं है। हम दोनों जेल में रह लेंगे, मगर आपके साथ नहीं रह सकते, आपके पाप में भागी नहीं बन सकते। खनक मुस्कुरा कर बोली, ठीक है जाओ, पीछे से जीनत की बॉडी के टुकड़े तुझे पार्सल करवा दूंगी। तू क्या समझता है तुम लोगों के कारण मैं जेल चली जाऊंगी? ये तुम्हारी गलतफहमी है। मैं तुम लोगों के लिए खुद को खतरे में नहीं डालूंगी। असलम हाथ जोड़कर बोला, नहीं मैडम, आप ऐसा नहीं कर सकती, आप जीनत को हाथ नहीं लगा सकती। जीनत ने आपकी बहुत सेवा की है, आप उसके साथ गलत नहीं कर सकती। खनक मुस्कुराते हुए बोली, ये तुम्हारी गलतफहमी है, मैं खुद को बचाने के लिए कुछ भी कर सकती हूँ, कुछ भी। मेरे पिता ने भी मुझे रोकने की कोशिश की थी, आज वो फ़ोटो फ्रेम में दीवार की शोभा बढ़ा रहे हैं, चंदन की माला पहनाकर। तुम मुझे पहचानते नहीं हो कि मैं किस हद तक जा सकती हूँ। असलम रोते हुए बोला, नहीं, आप जीनत को कुछ भी नहीं करेंगी, आप जो भी कह रही हैं मैं करूँगा, बस मेरी जीनत को कुछ नहीं होना चाहिए। खनक ने मुस्कुरा कर कहा, कुछ नहीं होगा उसे, तुम निश्चिंत रहो, तुम मेरा अंतिम काम कर दो, उसके बाद तुम दोनों को आज़ाद कर दूंगी, फिर जी लेना अपनी ज़िंदगी। अभी रात से जाकर मिलो और काम ख़त्म कर सीधा यहीं आना। जी जी, मैं आपका काम कर दूंगा, मेरी जीनत को कुछ मत करना। खनक मुस्कुराते हुए बोली, ठीक है, अभी निकल जा। जी। असलम आंसू पोंछते हुए कार लेकर निकल गया। असलम के जाते ही खनक मुस्कुराने लगी और अंदर चली गई।
खनक अंदर अपने बेडरूम में चली गई और सिर्फ बहुत ज़रूरी सामान ही पैक करने लगी। पैकिंग पूरी करने के बाद इत्मीनान से बेड पर बैठ गई और जीनत को बुलाया। जी बेबी, आपने मुझे बुलाया? हाँ, एक काम कर, चाय बना दे और कुछ स्नैक्स भी लाना। मैं डाइनिंग टेबल पर आ रही हूँ, अपने लिए भी बना लेना, आज साथ बैठकर चाय पियेंगे। जीनत आश्चर्य से बोली, क्या बात है बेबी, आज सूरज पश्चिम से कैसे निकल आया? खनक जीनत के कंधे पर प्यार से हाथ रखते हुए बोली, मैं ये शहर छोड़कर जा रही हूँ हमेशा के लिए। तुम्हारे और असलम के साथ बहुत बुरा व्यवहार किया, उसके लिए मुझे माफ़ कर देना। असलम से कुछ सामान मंगाया है, वो लेकर आता ही होगा। तब तक हम दोनों चाय पीकर उसका इंतज़ार करते हैं। तुम दोनों ने मेरी बड़ी सेवा की, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मेरी गलतियों के लिए मुझे माफ़ कर देना जीनत। नहीं बेबी, आप बहुत अच्छी हो, मैं अभी चाय बनाकर लाती हूँ। जीनत चाय बनाने के लिए चली गई। खनक जीनत को किचन में जाता हुआ देखकर मुस्कुरा रही थी। कुछ देर बाद जीनत खनक और अपने लिए चाय और स्नैक्स लेकर आई। थोड़ा मेरे लिए पानी ला दोगी? जी बिल्कुल। जीनत पानी लेने चली गई। जीनत के जाते ही खनक ने जीनत की चाय में एक पाउडर मिला दिया और जीनत का इंतज़ार करने लगी। जीनत खनक के लिए पानी लेकर आ गई। खनक पानी पीने के बाद चाय पीने लगी। जीनत भी चाय पीने लगी। खनक मुस्कुराते हुए जीनत को ही देख रही थी। खनक जीनत को देखकर मुस्कुराते हुए बोली, जानती हो जीनत, अभी असलम कह रहा था कि वो जेल चला जाएगा, मगर ये पाप का काम नहीं करेगा। मतलब सौ चूहे खाकर बिल्ली चली हंस को। मैं बोली कि जीनत का क्या होगा तुम्हारे जाने के बाद, तो वो बोला कुछ भी हो मैं पुलिस को सब बता दूंगा। मतलब तुम दोनों लैला मजनू के चक्कर में मैं जेल चली जाऊं। जानती हो मेरे पिताजी दरोगा थे, बहुत ईमानदार, इतने ईमानदार कि अपनी बेटी के लिए भी कुछ नहीं किया, सिर्फ पढ़ा लिखा कर बड़ा कर दिया। जब बेटी कमाने लगी, अपने पैरों पर खड़ी हो गई, तो रोक टोक करने लगे, मुझे नसीहतें देने लगे, कहने लगे कि मैं नहीं सुधरी तो पुलिस के हवाले कर देंगे। सच कहूँ तो मैं उनकी नसीहत से तंग आ गई, मैं उनकी नसीहत से परेशान हो गई और एक दिन उनके खाने में बेहोशी की दवा मिलाकर उन्हें बेहोश कर दिया और डॉक्टरों से उनके ऑर्गन जैसे किडनी, लीवर, आंखें निकलवा कर बेच दी। जिंदा थे तो मुझे कुछ नहीं दिया, मर गए तो दो करोड़ रुपए मिल गए, उनकी पूरी बॉडी के पैसे मुझे मिले। मगर जानती हो उन्हें जहर देकर क्यों नहीं मारा? क्योंकि ऑर्गन ख़राब हो सकते थे। उस दिन मैं जान गई कि ज़्यादा पैसे कमाया जा सकता है, मगर तुम्हारी चाय में बेहोश करने की दवा नहीं, जहर मिलाया था जिसे तुम पी गई। ये बहुत तेज़ जहर है, बहुत जल्दी मरता है। क्या करूं, मेरे पास इतना टाइम ही नहीं है कि तुम्हारे पार्ट्स बेच सकूं। जीनत की सांसें रुकने लगी, उसके आंखें उलट गई, वो कुर्सी से नीचे गिरकर तड़पने लगी। जीनत का पूरा शरीर कांपने लगा। जीनत की हालत देखकर खनक हंस रही थी। कांपते हुए जीनत के सर पर खनक ने अपना पैर रख दिया। लगभग दस मिनट बाद जीनत का शरीर ठंडा पड़ गया।
उसकी साँसें रुक गई और जीनत के शरीर का कंपन खत्म हो गया, वो मर गई। खनक ने राज को फ़ोन लगाया। काम हुआ? जी मैडम, कुछ और बाकी है मगर लगता है हो जाएगा। जल्दी करो, रात के तीन बज चुके हैं, सुबह होने वाली है। जी कोशिश कर रहे हैं, चार और चाहिए। ठीक है, मगर बच कर। जी। खनक ने फ़ोन काट दिया। उधर पंकज की नींद खुल गई। पंकज ने देखा कि जैसा अभी भी सो रही है। घड़ी देखी तो रात के साढ़े तीन बज रहे थे। पंकज वॉशरूम चला गया। जब लौटा तो जैसा बेड पर सर पकड़ कर बैठी हुई थी। पंकज मुस्कुराते हुए बोला, क्यों बेवड़ी, नींद खुल गई? सर बहुत दर्द कर रहा है, कोई दवा है? पंकज जैसा को दवा देते हुए बोला, ले खा ले, मैं चाय बनाता हूँ। पंकज चाय बनाने लगा। जैसा पंकज को घूर रही थी। जब पंकज की नज़र जैसा पर पड़ी तो जैसा द्वारा खुद को घूरते देखकर पूछ लिया, क्या देख रही हो? तू कहाँ सोया था? क्यों पूछ रही हो? इसी बेड पर ना? पंकज हंसने लगा। जैसा पंकज को गुस्से में देख रही थी। पंकज चाय देते हुए बोला, चिंता मत कर, सब ठीक है, लो चाय पी लो। तू सोफे पर भी सो सकता था ना, मगर नहीं, तू मेरे साथ बेड पर था। भरोसा है या नहीं मुझ पर? आज के बाद कभी ऐसी हरकत की ना तो तुझसे पूछताछ भी नहीं करूँगी, सीधा गोली मार दूँगी। अच्छा मार देना, ठीक है, पहले अपनी चाय ख़त्म कर। शादी करेगी ना मुझसे, फिर कैसी प्रॉब्लम? कोई गारंटी नहीं है। पंकज आश्चर्य से बोला, क्यों? मुस्कुराते हुए, तू ऑप्शनल है, अगर तुझसे अच्छा कोई मिल गया तो तुझसे क्यों शादी करूँगी? और वैसे भी हर बात हर काम में तुझसे सुपीरियर हूँ। पंकज कुछ नहीं बोला और अपना सर नीचे कर लिया। वो उदास हो गया। जैसा पंकज को देखकर हंसने लगी और पंकज के दोनों गाल खींचकर बोली, अली मेरे गोलू मोलू, मैं मजाक कर रही थी, तुझसे अच्छा मुझे कोई नहीं मिल सकता। जैसा ने पंकज को गले से लगा लिया। पंकज आंसू पोंछकर मुस्कुराने लगा। सुबह के चार बज रहे थे, सूर्य की लालिमा दिखने लगी थी। जैसा का मोबाइल बजने लगा। स्क्रीन देखी तो जमादार का फ़ोन था। मैडम, रात भर बहुत हलचल हुई है, दो लड़के पकड़े गए हैं, नर्स ने भी बहुत कुछ बताया है, आप जल्दी आ जाइए, बहुत ज़रूरी इन्फॉर्मेशन मिली है। ठीक है, मैं अभी आ रही हूँ, तुम नज़र बनाए रखना। ओवर ब्रिज के पास आ जाइए। ओके। जैसा पंकज से बोली, अच्छा मैं निकलती हूँ। पंकज ने अपने बैग में जैसा को चाय और स्नैक्स डालकर दे दिया। ये ले जाओ, टाइम निकाल कर खा लेना। ज़रूरत नहीं है, इसे अपने पास ही रखो, मैं बाहर ही कुछ नाश्ता कर लूँगी। परेशान क्यों हो, कोई घटना हुई है क्या? नहीं, जिस केस पर काम कर रही हूँ उसी से संबंधित इन्फॉर्मेशन मिली है। अच्छा निकलती हूँ, ओके बाय। जैसा पंकज से विदा लेकर ओवरब्रिज की तरफ चली गई। राज ने खनक को फ़ोन किया, वो बहुत घबराया हुआ था। मैडम, बहुत बड़ी गड़बड़ हो गई, दो लड़के माल के साथ पकड़े गए, मैं अभी शहर छोड़कर भाग रहा हूँ, आप भी निकल जाओ।
राज ने फ़ोन काट दिया। खनक घबरा गई। खनक सोच में पड़ गई, अब क्या करूँ, कहाँ जाऊँ? वो बेवकूफ़ तो पक्का पकड़ा जाएगा, भाग नहीं पाएगा। पुलिस ने नाकाबंदी कर दी होगी, मैं भी नहीं भाग पाऊँगी, कहाँ जाऊँ? खनक ने कुछ सोचकर जीनत की बॉडी को घसीट कर बेडरूम में ले गई और बेड पर लिटा दिया। ड्राइवर को वीडियो कॉल किया। कहाँ है तू असलम? मैडम, डिलीवरी दे दी है, अब घर आ रहा हूँ। कितना था? मैडम, एक ही कम था, वो मान गए। उनसे कह दिया कि अब दस पंद्रह दिन बाद ही मिल पाएगा। एक काम कर, तू पुलिस स्टेशन चला जा और अपना जुर्म कबूल कर लेना, लेकिन मेरा नाम नहीं आना चाहिए। कैसा गुनाह? मैंने गुड्डू को मारा है, मुझे कबूल है। मैंने एम्ब्रायो की डिलीवरी की, मुझे कबूल है, लेकिन आपका किया मैं कबूल नहीं कर सकता। मैं ये ज़रूर कबूल करूँगा कि ये सब किसके कहने पर किया है। तू फिर से गलती कर रहा है, याद है ना, तेरी जीनत अभी भी मेरे पास है और वो जेल नहीं सीधा ऊपर जाएगी। तू मुझे जानता है ना, देख कितने प्यार से सो रही है, ये बेहोश है, मैंने इसे बेहोश किया है, इसे बेहोशी का इंजेक्शन दिया है। अगर तुमने मेरी बात नहीं मानी तो अगला इंजेक्शन जहर का होगा, जैसी तेरी मर्ज़ी। असलम जीनत के चेहरे को देखकर बहुत भावुक हो गया। आप मेरी जीनत को कुछ मत कीजिए, उसे जाने दीजिए, मैं आपके आगे हाथ जोड़ता हूँ, प्लीज़ उसे छोड़ दीजिए। खनक ने गुस्से से कहा। तो जैसा मैं कहती हूँ वैसा कर और पुलिस के पास जाकर अपना जुर्म कबूल कर ले। असलम रोते हुए बोला, ठीक है, मैं अभी जाता हूँ। खनक ने फ़ोन काट दिया। असलम कार घुमाकर पुलिस स्टेशन की तरफ निकल गया। इधर पंकज भी अपनी गाड़ी से अपना काम निपटाने अपनी पंचायत की तरफ निकल गया। ओवरब्रिज के पास जायसा दिखी। पंकज ने जिप्सी के पास गाड़ी खड़ी कर दी और जायसा से बात करने लगा। पंकज को खनक की कार आती हुई दिखाई देने लगी। पंकज ने हाथ दिया तो कार खड़ी हो गई। असलम कार से बाहर आया। क्यों ड्राइवर साहब, खनक जी कहाँ हैं? जी वो तो बंगले पर हैं। आप कहाँ जा रहे हैं? पुलिस के पास। पंकज जायसा की तरफ इशारा करते हुए बोला, ये रही पुलिस आपके सामने है, मिल लीजिए। जायसा असलम को घूर कर देखने लगी। असलम जायसा का गुस्सैल चेहरा देखकर कांप गया। हाथ जोड़ते हुए बोला, मैडम मैं ही आपका अपराधी हूँ, मैं ही एम्ब्रायो इकट्ठा करके उन्हें बेचता हूँ। अभी वही काम करके आ रहा हूँ, मैं आत्मसमर्पण करने के लिए आया हूँ। जायसा असलम को सिर्फ घूर रही थी, वो कुछ भी नहीं बोल रही थी। क्या बकवास कर रहे हो, इन सब के पीछे तुम हो, इतना बड़ा गैंग तुम चला रहे थे। असलम ने सर झुका लिया। जैसा अभी भी असलम को घूर रही थी। पंकज ने असलम से कुछ बोलना चाहा तो जायसा ने उसे चुप करा दिया। पंकज को बोली, तू निकल यहाँ से, मुझे अपना काम करने दे। मगर ये जायसा ने इस बार चिल्ला कर कहा, एक बार कहा ना तू निकल यहाँ से। पंकज को सिपाहियों और असलम के सामने घोर बेइज्जती महसूस हुई। वो फौरन वहाँ से चला गया। जमादार ने जायसा को किनारे बुलाकर कानों में कुछ कहा। जायसा असलम को गुस्से से देखते हुए पूछताछ करने लगी, तुझे एम्ब्रायो कौन देता है? राज। वो कहाँ है इस वक्त? जी पता नहीं। एम्ब्रायो का तुम लोग करते क्या हो? असलम ने सर झुका लिया। कुछ पूछ रही हूँ तुझसे।
असलम कुछ नहीं बोला, सर झुकाकर खड़ा था। किसे बचाने की कोशिश कर रहा है? किसी और का गुनाह अपने सर पर क्यों ले रहे हो? मुझे खुलकर बताओ। असलम कुछ नहीं बोला। उसकी आंखें भरी हुई थी, वो कांप रहा था। जैसा को असलम के भाव समझते देर नहीं लगी। जैसा उसके कंधे पर हाथ रखकर किनारे चाय की दुकान पर लेकर चली गई और चाय का कप बढ़ाते हुए बोली, ले चाय पी ले, अच्छा लगेगा और मुझे सब कुछ सच सच बता दे। दो लड़के पकड़े गए हैं, दोनों ने राज का नाम लिया है। नर्स ने भी बताया है कि गुड्डू राज को डिलीवरी देता था। तूने भी राज का नाम भी लिया और ये भी बताया कि ये सब तू करता है, मगर मैं तेरा चेहरा देखकर सौ प्रतिशत बता सकती हूँ कि तू किसी अपने को बचाने के लिए झूठ बोल रहा है। सच बता दे, क्योंकि अपराधी किसी के नहीं होते। अगर कोई अपराधी के कब्जे में है तो समझ ले तेरे जेल जाने के बाद भी वो सुरक्षित नहीं रहेगा। इसलिए जो भी हो सच बोल दे, शायद हम उसे बचा लें। असलम की आंखों में आंसू थे। असलम धीरे से बोला, मेरी जीनत को बचा लीजिए मैडम, वो उसके कब्जे में है, वो उसे मार डालेगी। मार डालेगी मतलब औरत है? आश्चर्य से जायसा बोली। असलम सिसकते हुए बोला, जी। एक औरत इतना बड़ा गैंग चला रही है, विश्वास नहीं होता। तू सच बोल रहा है ना? असलम सिसकते हुए बोला, जी मैडम, बिल्कुल सच बोल रहा हूँ। असलम ने जायसा को सब कुछ बता दिया। एक बात बताओ, तुम लोग एम्ब्रायो का करते क्या हो? मुझे नहीं पता मैडम, मैं रात से एम्ब्रायो के पैकेट लेकर डिलीवर कर देता था, उनका क्या होता है मुझे नहीं पता। जैसा ने जमादार को बुलाया और असलम को थाने ले जाने को कहा। जमादार ने एक सिपाही को कार में असलम के साथ भेज दिया। जैसा जमादार से बोली, एक बात बताओ, एम्ब्रायो किस किस काम आ सकता है? नहीं पता मैडम, ये राज का मोबाइल नंबर है, असलम ने दिया है, पता लगा कि ये कहाँ है? जैसा ने पंकज को फ़ोन किया, कहाँ है तू? तुमसे मतलब और बेइज्जती करनी है मेरी अपने सिपाहियों के सामने? बोल आ जाता हूँ, तेरी नज़र में मेरी रत्ती भर भी इज्जत नहीं है। कम से कम ये तो ख्याल रख लेती कि तेरा पति बनने वाला हूँ। आज का पेपर देखा, फ्रंट पेज पर हम दोनों की ही चर्चा है। जैसा को हुआ पंकज से प्यार, दोनों अटखेलियाँ करते हुए पार्क में देखे गए। मेरी इज्जत को तो वाट लगा दी, अब कौन सा मुँह लेकर किसानों के बीच जाऊँगा। आज जिन किसानों के कॉल आ रहे हैं मोबाइल पर, सब मेरा नहीं तेरा हाल पूछ रहे हैं, जैसा मैडम कैसी है। जैसा हंसते हुए बोली, तो बता दे, प्यार किया है कोई चोरी थोड़े ही की है। पंकज गुस्से से बोला, बता रहा हूँ कमीनी, सबको बता रहा हूँ। वैसे कॉल करने का कोई ना कोई तो कारण होगा, ऐसे तो तू कॉल करने से रही। हाँ देख, तेरी बकवास के चक्कर में भूल ही गई। अपनी बुलबुल का नंबर दे। बुलबुल? अरे वो तेरी गर्लफ्रेंड। वो तो तू है, नाम भूल गई यार। हाँ तेरी बॉस। अच्छा खनक मैडम, हाँ वही वही। पंकज ने खनक का नंबर दे दिया और पूछने लगा, कोई काम नहीं है, आ जाऊं, चाय पिलाओगी? आज वैलेंटाइन डे भी है, साथ में प्यार मोहब्बत की मीठी मीठी बातें करेंगे। जैसा कुछ सोचते हुए बोली, ठीक है आ जा, चाय तेरी बुलबुल पिलाएगी, वैलेंटाइन डे उसी के साथ मना लेना।
ओवरब्रिज के पास आ जाना, तेरी बाइक से ही चलूँगी तेरी बुलबुल के पास। बस अभी आया। जैसा ने खनक का मोबाइल नंबर जमादार को देते हुए लोकेशन निकालने को कहा। लगभग आधे घंटे बाद जमादार ने बताया कि राज की लोकेशन बस स्टैंड के पास मिली है, वहाँ उसे पकड़ने के लिए फोर्स भेज दिया है और खनक की लोकेशन उनके घर पर ही बता रही है। जैसा बोली, ठीक है, मैं पंकज के साथ बाइक से जा रही हूँ, आप लोग वहीं बंगले के आसपास ही रहना, मैं कॉल करूँ तो आप सभी अंदर आ जाना। जमादार ने कहा, जी। जैसा पंकज का इंतज़ार करने लगी। लगभग एक घंटे बाद पंकज ओवरब्रिज के पास पहुंचा। जैसा रोज पर खड़ी थी। पंकज ने जैसा के सामने बाइक खड़ी कर दी और जैसा को गुलाब का फूल देते हुए मुस्कुरा कर बोला, हैप्पी वैलेंटाइन डे। जैसा गुलाब लेते हुए बोली, खनक के लिए गुलाब नहीं लिया? पंकज ने कहा, क्यों? जैसा पंकज के बाइक पर बैठते हुए पंकज के कान खींच कर बोली, मुझसे ज़्यादा उसे ज़रूरत है, मुझे बहुत लोग हैं गुलाब देने वाले, उस बेचारी का तो सिर्फ तू ही है, ये पकड़ और उसी को दे देना। एक और बात, तू लेट है, रोज़ डे के दिन रोज़ देते हैं, चॉकलेट डे को चॉकलेट, मैं सब एक साथ थोक में दे दूंगा आज ही। तेरी बॉस को भी आज बहुत कुछ मिलने वाला है थोक में। मतलब? चल सब समझ जाएगा, आज सिर्फ समझना ही है और कोई काम नहीं है। सच में बहुत घुमाकर बात करती हो, देहाती में समझाओ ना। वहीं चल, जो समझना है वहीं तेरी बुलबुल समझा देगी देहाती में। पंकज और जैसा खनक के बंगले पर पहुंच गए। मेन गेट खुला हुआ था, दोनों अंदर चले गए। अंदर बंगले का दरवाज़ा भी खुला था। दोनों आश्चर्य में पड़ गए। जैसा सोच रही थी कहीं खनक भाग तो नहीं गई। जैसे ही दोनों अंदर गए, देखा कि खनक ठीक सामने बैठी उन्हीं दोनों को मुस्कुराते हुए देख रही थी। आओ जैसा, पंकज को भी साथ लाई हो। मैं सोच रही थी शायद तुम अकेली ही आओगी, अच्छा किया कि पंकज को भी साथ लेकर आ गई, क्योंकि मेरी खुशियों को बर्बाद करने वाला असली विलेन तो यही है। पंकज आश्चर्य से, ये क्या कह रही हैं आप, मैंने क्या किया खनक जी? खनक जैसा की तरफ देख रही थी। खनक जैसा से बोली, न ये मुखबिरी करता और न आज तुम मुझ तक पहुंचती। मैं जहाँ भी रही अपना धंधा बहुत ही अच्छे से चलाया और अपनी मर्जी से इत्मीनान से उस शहर को छोड़कर दूसरे शहर चली गई, मगर यहाँ आकर गलती कर दी। मैं जिस शहर में गई सरकारी नौकरी की और साइड में ये धंधा चलाती थी। फिर कुछ सालों बाद नौकरी छोड़कर फिर से अप्लाई करती दूसरी नौकरी के लिए। बीपीएससी और यूपीएससी तो मेरे बाएं हाथ के खेल हैं, जब चाहा पकड़ लिया, जब चाहा छोड़ दिया। ये क्या कह रही हो आप, कैसा धंधा? जैसा पंकज से गुस्से से बोली। शांति से सुन, वो खुद बताएगी। खनक हंसते हुए बोली, पंकज सच में जैसा तुमसे ज़्यादा समझदार है, तो आगे की बातें जारी रखते हैं। हाँ बोल। इस दुनिया में एक से एक शौकीन लोग हैं, कोई शराब का तो कोई शबाब का, कोई मोबाइल का तो कोई लैपटॉप का, कोई हरी पत्तेदार सब्जियों का तो कोई मांस खाने का शौकीन है, कोई ब्रांडेड कपड़ों और जूतों का। जानती हो, अमीर लोग जिनके पास बहुत पैसा है वो इस दुनिया के हर शौक़ को पूरा कर चुके हैं।
उनके अंदर कुछ अलग करने की ललक है। वो हर ब्रांड की गाड़ी में घूम चुके हैं, अब पैदल चलना चाहते हैं। हर ब्रांड के कपड़े पहन चुके हैं। वो हर तरह का मांस खा चुके हैं, अब मानव मांस खाना चाहते हैं, जो उनके देश में संभव नहीं है। हमारे देश में एक प्रचलन है, जो देता है उसे सभी पसंद करते हैं। पशु को देखो, गाय चाहिए लेकिन सांड नहीं, लड़का चाहिए मगर लड़की नहीं। यहाँ के लोग खुदगर्ज हैं, खुददार नहीं। यहाँ लोग खुद अपनी पत्नी, अपनी बहू को अस्पताल ले जाकर गर्भपात करवा देते हैं, अगर गर्भ में लड़की है तो। मैंने सोचा कि वयस्क के मांस की सप्लाई में खतरा है तो क्यों ना एम्ब्रायो की ही सप्लाई की जाए। इसके लिए मैंने कंपाउंडरों से कांटेक्ट किया, जिनका ज़मीर मर चुका है, उन्हें पैसों के आगे कुछ न दिखता हो, जिन्हें सिर्फ पैसे की भूख हो, जैसे मुझे है। इस देश में ऐसे कई मिल जाएंगे, इसलिए मुझे ज़्यादा दिक्कत नहीं हुई। सभी अस्पतालों में जहां चोरी छुपे लिंग जांच कर गैर कानूनी तरीके से गर्भपात करवाए जाते थे, ये कंपाउंडर वहाँ से एम्ब्रायो ला कर देने लगे। मैं इनको असलम के माध्यम से व्यापारी को डिलीवर कर देती, फिर इनकी प्रोसेसिंग होती, इन एम्ब्रायो को अच्छे से साफ़ किया जाता और छोटे छोटे टुकड़े किए जाते ताकि सरकार की नज़र न पड़े, और पैक कर इन्हें विदेश भेज देते। एम्ब्रायो की सप्लाई के लिए मुझे एडवांस मिल जाता है। जानते हो कितना? पंकज स्तब्ध होकर ये सुन रहा था। एक एम्ब्रायो के दो लाख। बहुत पैसा है इस बिजनेस में और बहुत आसान भी है। किसी के जी का जंजाल मेरे लिए माल। मुझे कम से कम पाँच माह के एम्ब्रायो की ज़रूरत होती है ताकि वजनी हो, उसमें मांस हो। इसलिए मैं गर्भपात को रुकवा कर कुछ समय और बढ़वाती थी, लेकिन तब तक उसमें जान पड़ जाती थी। मगर क्या कर सकती थी, मजबूर थी। गंदा है पर धंधा है। खनक पंकज की तरफ देखकर मुस्कुराते हुए बोली, ये खाने में भी लजीज होता है, क्यों पंकज, सही कहा ना? क्या बकवास कर रही हो, मैं कैसे जान सकता हूँ? खनक हंसते हुए बोली, अरे पंकज तुम एम्ब्रायो खा चुके हो, बकवास बंद करो, छी छी, मैं नहीं खाता ये सब। जायसा आश्चर्य से पंकज को देखने लगी। खनक ने कहा, अरे झूठ मत बोलो, जब पहली बार मेरे घर आए थे तो तुमने डिनर किया था और मेरे साथ लंच भी किया था। मैंने पूछा था खाने में नमक ज़्यादा पड़ जाए तो क्या करना चाहिए, तुमने बताया था घी डालना चाहिए, याद है ना? वो वो मटन था। पंकज घबराने लगा। खनक जोर से ठहाके मारकर हंसने लगी, फिर अचानक हंसना बंद कर दिया। पंकज को घूर कर देखते हुए बोली, वो एम्ब्रायो था, तुम खा चुके हो, तुमने तो तारीफ भी की थी, आपने काफ़ी अच्छा बनाया है खनक जी। पंकज की बेचैनी बढ़ गई, उसे ऐसा लगा जैसे उसे उल्टी हो जाएगी। वो दौड़ कर वाश बेसिन की तरफ भागा और उल्टी करने लगा। खनक पंकज को उल्टी करता देखकर जोर जोर से हंस रही थी। खनक जायसा को देखकर बोली, जल्दबाजी में मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई कि मैंने असलम को जुर्म कबूल करने के लिए तुम जैसे तेज़ तर्रार दरोगा के पास भेज दिया। यही मेरी सबसे बड़ी भूल थी। हाँ, मैं तो अभी राज को ढूंढ रही थी क्योंकि सबने राज का ही नाम लिया था, मगर तुमने असलम को भेजकर मेरा काम आसान कर दिया।
खनक की नज़र पंकज पर पड़ी। पंकज वाश बेसिन के पास बैठकर रो रहा था। खनक मुस्कुराते हुए बोली, बेचारा अनजाने में नरभक्षी बन गया। जायसा ने कहा, बहुत गलत किया तूने इसके साथ, तुझे मैं छोड़ूंगी नहीं। खनक हंसते हुए बोली, ओ मैं कहाँ भाग रही हूँ। जैसा जरा पूछ तो पंकज से, कॉफ़ी पिएगा बी पॉजिटिव वाली। खनक जायसा को देखकर जोर जोर से हंसने लगी। ये सब जायसा के बर्दाश्त के बाहर हो गया। जायसा के सब्र का बांध टूट गया। जायसा उठी और खनक को एक जोरदार थप्पड़ मार दिया। खनक कुर्सी से नीचे गिर गई। उसे चक्कर आ गया। उसके मुंह से खून निकलने लगा। जायसा ने खनक को बालों से खींचते हुए खड़ा किया। खनक दर्द से चिल्लाने लगी। जायसा ने खनक को आईने की तरफ धक्का दे दिया। खनक आईने से जा टकराई। आईना चकनाचूर हो गया। आईने के शीशे के टुकड़े खनक के चेहरे पर कई जगह धंस गए। खनक का चेहरा पूरी तरह लहूलुहान हो गया। खनक जायसा की तरफ देखकर दर्द से चीख रही थी। जायसा ने उसके बालों को खींचते हुए कहा, तू औरत नहीं डायन है, डायन। औरत होकर भी ममता को मारते हुए तुझे शर्म नहीं आई? पैसे के लिए इतना गंदा धंधा करती है, तू इंसान नहीं राक्षसी है। औरत के नाम पर कलंक है। अगर तेरे माता पिता ने भी तुझे लड़की समझकर जन्म से पहले ही गर्भ में मार दिया होता तो आज तू उनके लिए कलंक नहीं पैदा होती। एक पुलिस ऑफिसर की बेटी और एक अफसर होकर भी इतना गलत काम। मन तो यही कर रहा है कि तेरी भी बोटी बोटी काट कर वहीं पार्सल कर दूं जहां तू एम्ब्रायो कराती है। लेकिन मैं तेरी तरह गिर नहीं सकती और मेरे हाथ कानून से बंधे हुए हैं। लेकिन ऐसी चार्जशीट तैयार करूंगी कि तुझे फांसी से कम की सज़ा नहीं होने दूंगी। तू औरत होते हुए भी मातृत्व का सुख कभी प्राप्त नहीं कर पाएगी। मारपीट की आवाज़ सुनकर सिपाही और जमादार साहब अंदर आ गए और खनक को गिरफ्तार कर ले गए। जैसा कि नज़र जब पंकज पर पड़ी तो वो बेसिन के पास बैठकर रो रहा था। पंकज आत्मग्लानि के कारण सर को झुकाए रोए जा रहा था। पंकज फूट फूट कर रो रहा था। पंकज को इस तरफ तड़पता देखकर जायसा की आंखें भर गई। जायसा पंकज को अपने सीने से लगाकर समझा रही थी, मगर पंकज के आंसू थम नहीं रहे थे। वो जायसा को पकड़कर रो रहा था। खनक को जीनत की हत्या और इस कांड के कारण उम्र कैद की सज़ा हो गई। खनक की निशानदेही पर पुलिस ने कई जगह छापे मारे और कई अपराधियों को पकड़ लिया। इस केस को सॉल्व करने के कारण जायसा को पुलिस डिपार्टमेंट की तरफ और सरकार की तरफ से सम्मानित भी किया गया। इस घटना के लगभग साल भर बाद जायसा ने पंकज से शादी कर ली। कुछ वर्षों बाद जायसा ने जुड़वा बच्चों को जन्म दिया। कुछ दिनों तक तो नामकरण को लेकर दोनों में काफ़ी मीठी तकरार हुई। फिर समझौता हुआ। एक बच्चे का नाम नीरज और दूसरे का नाम रैक्स रख दिया गया। जायसा और पंकज का जीवन सुचारू ढंग से खुशी खुशी व्यतीत होने लगा।